जब भी मन करे पकौड़े खाने का, तब आप ये झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं आलू प्याज के crispy pakode. ये टोटल 10 से 15 मिनट में तैयार हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे बनाने के लिए एक मिक्सिंग बोल ले और इसमें डालेंगे एक कप बेसन। और यहाँ पे मैं चार से पाँच Hari Mirch ऐड कर रही हूँ, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था। आप मिर्च की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद है। दो टेबल स्पून मैंने बारीक चॉप करके Hari Dhaniya ऐड कर दिया है। अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन, जिसे मैंने कूट लिया था, वन टीस्पून ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब वन फोर टीस्पून इसमें डालेंगे Haldi powder. Haldi powder कम डालेंगे क्योंकि बेसन में अच्छा येलो कलर होता है, इसलिए। हाफ़ टी स्पून डालेंगे इसमें Garm masala और यहाँ पे स्वाद के अनुसार डालेंगे नमक। वन फोर टीस्पून इसमें ऐड करेंगे Ajwain और वन टीस्पून ऐड करेंगे Sabut Dhaniya. धनिया और Ajwain का टेस्ट बहुत अच्छा आता है पकौड़ों में, तो इसलिए मैं दोनों ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इन दोनों में से कोई एक चीज़ स्किप कर सकते हैं। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर ले। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार करेंगे, लेकिन बैटर गाढ़ा होना चाहिए, एकदम पतला हमें नहीं करना है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, अगर आप एक साथ ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आपका जो बैटर है वो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा और जो पकौड़े बनाएँगे तो अच्छे नहीं बनेंगे। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक थिक बैटर तैयार करेंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अब यहाँ पे पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे हर चीज़ को। तो अच्छे से मिक्स होने के बाद देखिए एकदम स्मूथ सा थिक बैटर बनकर तैयार है। अब इसमें ऐड करेंगे प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। दो छोटे प्याज को मैंने बारीक चॉप किया था तो उसे ऐड कर देंगे। और दो आलू लिया है जिसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया है तो उसे भी डाल देंगे। आलू और प्याज एक जैसे ही काटे, जब भी आलू और प्याज के पकौड़े बनाएँगे तो एक जैसे ही शेप में रखेंगे दोनों को। तो इसलिए मैंने बारीक बारीक आलू और प्याज को काटा है। अब इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और देखिए कितने अच्छे से कोटिंग हो गया है बेसन में। तो बस इसी तरह से हमें चाहिए था। तो अब चलते हैं, अब इसके पकौड़े बनाते हैं। तेल मैंने पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया है। अब इसमें थोड़ा सा आलू डालकर देख लेते हैं कि अच्छे से फ्राई हो रहा है या नहीं। तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें पकौड़े डाल सकते हैं और गैस की फ्लेम को हम मीडियम पे रखेंगे। अब आलू प्याज के मिश्रण को थोड़ा थोड़ा हाथों में लेकर इस तरह से डालते जाएँगे। थोड़ा सा मैं बड़ा साइज़ का ही बना रही हूँ, आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इस तरह से जितना इस तेल में आ सके उतना डाल देंगे और एक मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे। उसके बाद एक मिनट के बाद इसे पलट देंगे। और मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल में फ्राई कर रही हूँ पकौड़ों को, तो आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में भी कर सकते हैं। और जब ये पकौड़े अच्छे से पक जाएँगे उसके बाद हम फ्लेम को थोड़ा सा हाई करेंगे, जिससे क्या है ना कि पकौड़े एकदम काफ़ी क्रिस्पी हो जाएँगे। तो अभी इसे पलट दिया है, फिर से एक बार पलटेंगे और देखिए कलर अच्छा चेंज हो गया है। अब इसे पलटने के बाद हम थोड़ा सा फ्लेम को हाई करेंगे जिससे क्या है ना, काफ़ी क्रिस्पी हो जाएगा और कलर भी बहुत अच्छा आएगा पकौड़ों में। तो अब यहाँ पे फ्लेम को हाई करेंगे और थोड़ी देर के लिए पका लेंगे अच्छे से। अब देखिए इसका कलर बहुत अच्छे से चेंज हो चुका है। अब इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएँगे पकौड़ों को और काफ़ी क्रिस्पी हो गया है, इसे निकाल लेते हैं। तो थोड़ी देर के लिए इसी तरह से रखेंगे जिससे एक्स्ट्रा Oil निकल जाएगा। और इसे मैं टिश्यू पेपर पे निकाल रही हूँ, जो भी एक्स्ट्रा Oil होगा वो टिश्यू में भी आ जाएगा। तो अच्छे से निकालने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ पकौड़ों को। तो ये देखिए सारे पकौड़े मैंने निकाल लिए हैं और ये काफ़ी क्रिस्पी और टेस्टी दिख रहा है ना। तो ये जितना टेस्टी पकौड़ा दिख रहा है उतना ही टेस्टी खाने में भी लगेगा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। और इन पकौड़ों के साथ मैं सर्व कर रही हूँ खजूर इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ, जो काफ़ी टेस्टी लगती है। और ये देखिए पकौड़ों का टेक्सचर कितना अच्छा आया है, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी, अंदर से आलू बहुत अच्छे से पक चुके हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। तो इसे डिप करेंगे खट्टी मीठी चटनी के साथ और एंजॉय करें। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.